अगर आप दीवी के संपर्ग में हैं उसके बाद उर्जाओं का नेगेटिव प्रभाव आप पर नहीं होगा ऐसी चीजों का उस इंसान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता जो सच में ध्यानशील है जितने आप मानसिक और भावनात्मा खुरूप से विजलित और अस्थिर होंगे उतनी ही आसानी से आप इन शक्तियों से प्रभावित होंगे कुछ ऐसे लोग हैं जो उर्जाओं को तोड़ मरोड के किसी को नुकसान पहुचाते हैं वो इस तरह किसी की मौत का कारण भी बन सकते हैं भारत के कुछ हिसों में ये काफी प्रचलित है एक वेद है चार वेदों में से एक अथर वेद इसी को समर्पित है कि उर्जाओं का इस्तेमाल अपनी खुशाली और किसी दूसरे को नुकसान पहुचाने के लिए कैसे किया जा सकता है जरूरी नहीं है कि इस तरह की उर्जाओं या इस तरह की क्रियाओं का इस्तेमाल सीधा आपके उपर किया जाए अभी अगर कोई मेरे साथ कुछ नेगेटिव कर रहा हो और अगर मैं उसके लिए ग्रहेंट शील नहीं हूँ और आप यहां बैठे हैं तो आप रभावित हो सकते हैं यह बिलकुल हो सकते हैं यह कुछ ऐसा है जैसे सड़क पर लोग एक दूसरे पर गोलियां चला रहे हूँ और आप बस वहां से पैदल निकल रहे हूँ तो गोलिया आपको भी लग सकती है तो कुछ खास अभ्यास हैं अगर आप इन अभ्यासों या कुछ खास उच्चारणों को अपनी रोजमर्रा की जिन्दगी में ले आएं तो इन चीजों से आसानी से बचा जा सकता है रुद्राक्ष का जो बीज होता है उसका पेड मुख्यतोर से खास उचाई पर होता है लगभग 6500 से 12000 फीट के बीच रुद्राक्ष का पेड इस उचाई पर हिमालेक शेतर में उगता है और इसका स्पंदन या वाइबरिशन बहुत अनुखा होता है तो वो लोग जो लगातार यात्राइं करते हैं रुद्राक्ष पहनते हैं ताकि उनकी अपनी खुद की उर्जा का एक कोकून बन जाए ताकि बाहरी उर्जाएं उन्हें परेशान न करें उनका अपना एक हम इसे कवच बोलते हैं आप जानते हैं कवच क्या होता है ये एक तरह से एक खोल जैसा है आपके अपनी उर्जा का एक खोल जहां भी आप जाएंगे आपका निजी बेडरूम आपके साथ जाएगा यह आपके साथ चलेगा जहां भी आप जाएगा वो लोग जो की परिवार और समाज के बीच हैं हमेशा उनके पहनने के लिए सबसे बढ़िया रुद्राक्ष पंच अशा ही उन परिवारों से लिया जाता है जो हजारों सालों से रुद्राक्ष को समाल रहे हैं वही परिवार उनके लिए ये एक पवित्र धर्म जैसा है ना कि बस एक बिजनस एक और बीच होता है जिसे भद्राक्ष बोलते हैं वो भारत के उत्री मैदानों में खूब पा दिखते हैं इससे भी अच्छे पर वो प्लास्टिक रोद्राक्ष है ठीक है तो सबसे अच्छा होगा कि इन्हें जानी मानी जगा से लिया जाए नहीं तो तमाम तरह की चीज़ें आएंगी मैं आज कल देखता हूँ बहुत सारे ये शब्दों के अभाव के वज़े से मैं ऐसा कह रहा हूँ ये नये जमाने टाइप के लोग ये सारे अपने अंगूठों में मेटल की अंगूठी पहेंते हैं दिखिए अगर आप अपने अंगूठे में धातू की अंगूठी डालते हैं तो आप पक्का अपनी और कुछ खास तरह की नेगेटिव शक्तियों को बुलावा देंगे इसका मतलब यह नहीं है कि आपको कोई अपने वश में ही कर लेगा पर आप बिना वज़ा गिरते लड़ते फिरेंगे तरह तरह की चीज़ें होंगी हर चीज गलत होगी सिंपल चीज़ें भी मुझे नहीं पता अगर आप ऐसे लोगों से मिले हैं या किसी समय पर खुद आपके साथ ऐसा हुआ है कि जब चीज़ें बिगड़ना शुरू होती हैं तो वो लगातार बिगड़ती चली जाती हैं लगातार आप गिरते हैं एक या दो नहीं ये बस होता ही चला जाता है सब कुछ और हर चीज गलत हो जाती है चोटी से लेकर बड़ी चीज होता है बस इसलिए क्योंकि शायद उन्होंने उर्जा के कुछ खास आयामों को अपनी औरा करशित किया है जो कि जो दुनिया में कुछ भी करने के लिए सायक नहीं होते बलकि ये किसी और चीज़ के लिए सायक हो सकते हैं सिर्फ वही लोग जो तंत्र विद्या करना चाहते हैं वो अंगूठे में अंगूठी पहनते हैं पर आज या तो अज्यानता में या फैशन में एक बार आपने अंगूठे में मेटल पहन लिया तो आप इन चीज़ों को बुला रहें ऐसे सैकड़ों लोग हैं जिने लगता है वो किसी के वश में हैं और यह सब हम उनसे बस इतना कहते हैं आप बस यहां आकर ध्यानिलिंग क्षेतर में बैठिये क्योंकि ध्यानिलिंग में तंत्र के ऐसे आयाम हैं जो इन सब चीज़ों को काट डालते हैं वो यहां से पूरी तरह मुक्त होकर जाते हैं क्योंकि ध्यानिलिंग क्षेतर में तंत्र कायामों का समाधान हो जाता है बस एक पूनमा या मावस्या के दिन जब आप इन चीज़ों को लेकर जादा ग्रहेंड़ शील होते हैं बस एक दिन बस वहां बैठ कर जाएए अगर आप देवी के संपर्क में हैं चाहे देवी यंत्र की मदद से या चाहे जैसे भी यंत्र आपके हाथ में है या आपके दिल में या आपके उपर है पर एक बार जब आप उस उर्जा के खोल में हैं जिसे हम देवी या भैरवी कह रहे हैं उसके बाद उर्जाएं आपके लिए नकारात्मक हो जाएं ऐसा नहीं हो सकता तो अगर आप बस इतना सुनुश्चित कर लें कि आप सही किस्म का खाना खा रहे हैं अपने सिस्टम को ठीक से रख रहे हैं तो ये संभावना कि आप में कुछ गडबली हो जाए जिसका कारण कोई दूसरी उर्जा या ऐसा कुछ है ऐसा होना आपकी जिंदिगी से कोसों दूर की बात है उनसे दीवी ने पट लेंगी अगर आप सच में ध्यानशील हैं तो आप तंतर के बारे में सोचिए भी मत इन चीजों का उस इंसान पर कोई असर नहीं होता जो सच में ध्यानशील है अगर आपने मौन को अगर आपने अपने भीतर के मौन को थोड़ा सा भी जाना है कम से कम आपके भीतर दिन में कुछ पलों का भी मौन है तो आप तंतर की जिनता मत कीजे ऐसी चीज़ें उस इंसान को प्रभावित नहीं करती जो अपने अंतरतम की निश्चलता को जानता है किसी ने कहा है आदमी केवल लिल है यानि बीमार है क्योंकि उसे स्टिल यानि स्थिर होना नहीं आता यह बिल्कुल सही का है यह बिल्कुल सही है सारी बीमारियां इसलिए हुई है क्योंकि उन्हें स्थिर रहना नहीं आता खास कर वो वाली जो आपके मन को प्रभावित करती हैं और वो जो दूसरे प्रभावों के कारण होती हैं ये चीज़ें इसलिए संभव हो पाती हैं क्योंकि कोई स्थरता नहीं है तो अभी इस समय आप ध्यान की प्रक्रिया से अपने जीवन में वो निश्चलता लेकर आ रहे हैं अगर आप स्टिल हैं तो आप इल नहीं होंगे जितने आप मानसिक और भावनात्मक रूप से विचलित और अस्थिर होंगे उतनी ही आसानी से आप इन शक्तियों से प्रभावित होंगे अगर आपके अंदर एक तरह का फोकस और संकल्प है तो आप देखेंगे कि ये चीजें बस ये सड़क पर एक छोटे से बस एक छोटे से उभार की तरह होंगे दुरखटना नहीं होगी लेकिन अगर आप अपने मन और भावनाओं में एक तरह की अस्थिरता में हैं तो इससे दुरखटना हो सकती है